Morning students. So today we will do worksheet 6 of unit 5. Okay. So what is worksheet 6? Compare the following pairs of decimal numbers. Correct? कि हमने डेसिमल नंबर्स के हर एक पेयर को कंपेयर करना है। अब पेयर को कंपेयर करने के लिए मैंने आपको क्या बोला था? हमें सबसे पहले इनको लाइक डेसिमल्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक है? लाइक डेसिमल्स में जब जब ये लाइक डेसिमल्स हो तो ईजिली हम इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये चेक करेंगे। देखिए पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? वन टू यहाँ पे पॉइंट के बाद वन टू दोनों के पास टू टू है? यस तो ये दोनों क्या हुए? लाइक डेसिमल्स हुए। अब हम क्या करते हैं? अब दोनों जब लाइक डेसिमल्स हो गए मेरा पुत्र, अब देखिए पॉइंट के बाद थर्टी सेवन है, यहाँ पॉइंट के बाद फोर्टी सेवन है। तो कौन बड़ा हुआ? ऑफ़ कोर्स फोर्टी सेवन तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन का साइन लगा दिया। नेक्स्ट 182.6 यहाँ पे 181.32 करेक्ट अब पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? टू यहाँ पे पॉइंट के बाद कितना डिजिट है? एक ही है। तो यहाँ पे पहले ज़ीरो लगा लो। बल्कि लाइक डेसिमल्स अब बताइए, ये है 182 और ये 181 तो कौन बड़ा हुआ? 182 तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन का साइन नेक्स्ट 0.9 डिजिट पॉइंट के बाद एक ही है। यहाँ पॉइंट के बाद टू है। टू है ना? तो टू है तो इसको भी टू बना दो तो एक ज़ीरो लगा दो। अब बताओ, कौन बड़ा हुआ? 0.90 या 0.10 ऑफ़ कोर्स नाइन ज़ीरो तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन का साइन लगा दिया। नेक्स्ट पॉइंट के बाद टू डिजिट है वन टू यहाँ पे पॉइंट के बाद टू डिजिट है तो दोनों लाइक है, बताइए। सिक्स पॉइंट नाइन्टी सिक्स या सिक्स पॉइंट सिक्स नाइन ये नंबर बड़ा हुआ तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन का साइन करेक्ट नेक्स्ट पॉइंट के बाद टू ज़ीरो तो टू डिजिट यहाँ पे पॉइंट के बाद एक ही डिजिट है तो इसको भी बराबर कर लीजिए, दोनों टू दोनों इक्वल हो गए करेक्ट अब देखो one twenty six point six zero one twenty six point six zero तो ये दोनों इक्वल हो गए, ठीक है? मेरा बेटा जब भी कंपेयर की बात आती है तो सबसे पहले आप क्या बनाओगे? लाइक डेसिमल्स बनाओगे। नेक्स्ट है पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? टू यहाँ पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? थ्री तो यहाँ पे एक की कमी है तो एक ज़ीरो लगा दो। अब देखिए 342.810 342.801 तो कौन बड़ा हुआ? 810 या 801 810 तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन का sign correct next one two three point के बाद थ्री डिजिट है, या पॉइंट के बाद टू ही डिजिट है तो एक ज़ीरो लगा दी तो कितना बन गया? थ्री तो ये वन ट्वेंटी थ्री ये वन थर्टी तो which one is greater one thirty तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन नेक्स्ट है हमारे पास seventy five point eight two six three digit है seventy five point eight two five तो कौन सा बड़ा? Eight hundred twenty five eight hundred twenty six eight hundred twenty six तो इसकी तरफ़ ग्रेटर देन का साइन नेक्स्ट है seventy one point seven eight zero यहाँ पे seventy one point seven zero eight तो सेवन हंड्रेड एट्टी और seven hundred eight which one is greater seven hundred eighty seven eight zero तो ये ग्रेटर हुआ। 6.820 और 6.82 यहाँ पे एक, दो, तीन तीन डिजिट है, यहाँ पे टू ही है तो उसको इक्वल कर लो। करेक्ट अब बताइए which one is greater 6.820 6.820 both are equal तो दोनों को इक्वल टू का साइन लगा दिया। करेक्ट तो मेरा बेटा जब भी आप कंपेयर करें असेंडिंग ऑर्डर में लिखे डिसेंडिंग में, सबसे पहले आप क्या करते हो, उनको लाइक बनाओगे। करेक्ट चलिए, अब देखते हैं असेंडिंग ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? ए से अबव मतलब ऊपर चढ़ना है। ए से अबव ए से अबव ए से असेंडिंग ऑर्डर सॉरी यहाँ पर लिख देती हूँ मैं अबव ए से अबव मतलब ऊपर चढ़ना। पहले एल के जी की, फिर फ़र्स्ट की, फिर सेकंड की, फिर थर्ड की। करेक्ट वैसे छोटा, बड़ा बड़ा बड़ा। करेक्ट अब हमारे पास आता है, सबसे पहले चेक करो, क्या ये लाइक डेसिमल्स में? राइट पॉइंट के बाद। One two three point one two तो एक की कमी है तो एक ज़ीरो लगा दो। फिर पॉइंट के बाद one two three one two three हो गया इक्वल यस अब चेक करिए। सबसे छोटा कौन है? यहाँ पे six point zero three five यहाँ पे फाइव थर्टी यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो फाइव यहाँ पे थ्री तो ज़ीरो ज़ीरो फाइव सबसे छोटा है तो ये वन आ गया। फिर ज़ीरो ज़ीरो फाइव के बाद ज़ीरो थ्री फाइव फिर ये टू आ गया। फिर three hundred fifty nine three and then five thirty ये आ गया फोर। तो लिखना शुरू करेंगे तो पहले आ जाएगा six point zero zero five comma second six point zero three five comma then six point three five nine comma and six point five three zero. एक बात याद रखना मेरा बेटा, हम क्या करते हैं, पॉइंट के बाद हम सिंगल सिंगल डिजिट बोलते हैं। ये तो मैं आपको अंडरस्टूड करने के लिए इसको पूरा नंबर पढ़ रही हूँ, ठीक है, बट हम थ्री फाइव नाइन इस तरह से पढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास ये सम है। पहले देखिए ये लाइक डेसिमल्स में है कि नहीं। पॉइंट के बाद काउंट करो, one two three, one two three, one two three, one two three, सारे लाइक में। चेक करो सबसे छोटा कौन है, seventy one, one seventy, seven hundred one, seventeen, तो सबसे छोटा मिल गया, यस। उससे बड़ा ये वन सेवेंटी थर्ड और सबसे बड़ा सेवन ज़ीरो वन, तो मैंने लिख दिया, देखो seventeen, seventy one, one seventy, seven zero one, correct. Next है, चेक करिए लाइक डेसिमल्स है कि नहीं। पॉइंट के बाद टू है, पॉइंट के बाद थ्री है, ये थ्री है तो इसका मतलब इसको भी थ्री बनाई तो एक जीरो लगा दो, ये भी टू ही है, इसके बाद एक जीरो लगा दो, यहाँ पे टू जीरो लगा दो, थ्री थ्री हो गया सभी के पास, बैलेंस हो गया, करेक्ट। देखो पॉइंट सारे four hundred, four hundred, four hundred, four hundred, यहाँ तो पता नहीं चला, पर पॉइंट के बाद two seventy, seventy two, seven twenty, seven hundred, तो सबसे छोटा कौन हुआ सेवन हंड्रेड, फिर नहीं सॉरी सेवन, ये हुआ सबसे छोटा टू सेवेंटी, करेक्ट।
सबसे छोटा हुआ सेवेंटी टू तो सेवेंटी टू आ गया, फिर उससे थोड़ा बड़ा कौन आया? टू सेवेंटी उससे थोड़ा बड़ा कौन आया? Seven hundred and then last में सेवन ट्वेंटी फोर। देखो point zero seven two, four hundred point two seven zero, four hundred point seven zero zero और four hundred point seven two zero. Correct? देखो लाइक डेसिमल से कितना इजी हो जा रहा है आइडेंटिफाई कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। अगेन पॉइंट के बाद चेक करिए, one two three, one two three, one two three, one two three, ये तो सारे लाइक है तो इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। स्टार्टिंग में तो two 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 two, किसी का कोई पता नहीं। पॉइंट के बाद one hundred eighteen, two hundred eleven, eight hundred eighteen, eight hundred eighty one, तो सबसे छोटा तो वन हंड्रेड एटीन ही आ गया। One, eight hundred eleven correct, and third eight hundred eighteen and the fourth is eight hundred. ये तो ऑलरेडी असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है, तो ये हमने इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया, करेक्ट। नेक्स्ट है मेरा बेटा हमारे पास राइट इन डिसेंडिंग ऑर्डर, तो डी से डाउन, डी से डाउन मतलब आप प्लस वन में हो, सॉरी प्लस टू में हो, तो plus one ten nine descending है ना, सॉरी डाउन नीचे उतरना, ठीक है, पहले टॉप पे फिर नीचे नीचे नीचे, मतलब सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा और सबसे छोटा, करेक्ट। फिर से चेक करेंगे लाइक डेसिमल्स में है या नहीं है। Two digit two digit two digit, एक ही डिजिट, तो इधर लगा दो जीरो, बन गए टू टू सारे। अब चेक करें सबसे बड़ा कौन है, 218, 281, 281, 218, 18 देखो ये है 8, 81, ये 90, तो सबसे बड़ा कौन हुआ, 81 सबसे बड़ा हो गया, तो 82 है यहाँ पे 81, तो ये सबसे बड़ा हुआ 1, और ये उससे छोटा 2, उससे छोटा 3 एंड then last 4। देखो 281.820, 281.810, 218.900, 281 point, wait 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 wait, इसमें हमने क्या किया मेरा बेटा, हम्म, अब देखो 81, 81 तो बड़ा है, ये तो हमने पहले लिख दिया, ये 18 है और ये 18 है, ये 900 है और 910, तो ये हमने असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया, सॉरी डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया। नेक्स्ट है पॉइंट के बाद काउंट करिए, three digit, three digit, three digit, यहाँ पे 1 नहीं है तो कितने डिजिट रखने, 2 0, करेक्ट। अब चेक करो 11 11 11 11, इससे तो कोई पता नहीं चला कौन बड़ा है कौन छोटा है। पॉइंट के बाद चेक करो, ये है 64, ये 604, ये 406 और ये 100, तो सबसे छोटा कौन हुआ 100। हमें चाहिए डिसेंडिंग, तो डी से डाउन, सबसे बड़ा कौन है, तो सबसे बड़ा है 604, तो ये 1 आ गया, उससे छोटा 406, उससे छोटा 100 और सबसे छोटा 64। तो क्या आ गया 604, 406, 100 एंड then 64, correct. बड़ा छोटा छोटा छोटा। नेक्स्ट है पॉइंट के बाद टू है, पॉइंट के बाद थ्री है, पॉइंट के बाद थ्री है, यहाँ पे वन ही है, तो यहाँ पे पहले टू जीरो लगाइए, हो गए थ्री, यहाँ पे एक जीरो लगा थर्टी। अब चेक करो, थर्टी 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 थर्टी, इससे तो पता नहीं चला, पर पॉइंट के बाद क्या है, थर्टी वन, ये है थर्टी हंड्रेड वन, तो सबसे बड़ा यही है, तो इसको वन लगा दिया। थ्री हंड्रेड उससे छोटा, उससे छोटा कौन है, थर्टी वन, और सबसे छोटा कौन है, थर्टी। तो देखिए three hundred one, three hundred, thirty one and then thirty, correct. Next है मेरे पास अगेन पॉइंट के बाद three zero, three digit, sorry three digits, three digit, three digits. तो ये ऑलरेडी ही हमारे पास किसमें है, लाइक डेसिमल्स में। अब सबसे बड़ा ढूंढिए, जीरो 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 से तो पता नहीं चला। अब डेसिमल के बाद forty five, forty, five hundred forty four, five, तो सबसे बड़ा हुआ फाइव हंड्रेड फोर्टी फोर, फिर उससे छोटा हम्म, ये, फिर उससे छोटा ये, और सबसे छोटा जीरो जीरो फाइव। मेरा बेटा सबसे पहले तो हम डेसिमल से पहले चेक करते हैं, पर जब जीरो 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 इसमें से हमें कोई पता नहीं चला, फिर हम डेसिमल के बाद का पार्ट चेक करते हैं, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास zero point five four four, zero point zero four five and zero point zero four zero and zero point zero zero five. तो ये था मेरा बेटा आपका असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर। और हमने जब भी, चाहे आप ऐड करिए, चाहे आप सब्ट्रैक्ट करिए डेसिमल्स को, चाहे आप कंपेयर करिए या असेंडिंग ऑर्डर लिखिए या डिसेंडिंग ऑर्डर, आपको डेसिमल्स को पहले लाइक डेसिमल्स बनाना ही पड़ेगा, ठीक है मेरा बेटा। Okay, bye bye, take care.